लोकसभा चुनाव से पहले BHARTIYAJANATAPARTY ने एक बड़ा कदम उठाया है। पार्टी आलाकमान ने राजस्थान, हरियाणा और आंध्र प्रदेश के चुनाव प्रभारी गुरुवार 21 मार्च को बदल दिए। जी हां, पहले चरण की वोटिंग से एक महीने पहले लिया गया पार्टी का ये फैसला चौंकाने वाला है। और आपको बता दें कि पहले चरण की वोटिंग 19 अप्रैल को होनी है और इसके लिए अधिसूचना भी जारी हो चुकी है। वहीं हरियाणा में BJP ने इसी साल बिप्लब कुमार देव को लोकसभा चुनाव प्रभारी नियुक्त किया था और बिप्लब कुमार देव BHARTIYAJANATAPARTY के राज्यसभा सदस्य हैं। त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव साल 2018 में त्रिपुरा में पार्टी की जीत के सूत्रधार माने गए थे। पार्टी ने इनकी जगह सतीश पुनिया को प्रभारी बनाया है और इनके साथ सुरेंद्र सिंह नागर को सह प्रभारी बनाया गया है। अब आपको बता दें कि राजस्थान में BJP ने मौजूदा प्रभारी प्रहलाद जोशी को हटाकर इनकी जगह वरिष्ठ नेता विनय सहस्त्रबुद्धे को चुनाव प्रभारी नियुक्त किया है। वहीं विजया राहटकर और प्रवेश वर्मा को राजस्थान का सह चुनाव प्रभारी बनाया गया है। वहीं बात अगर आंध्र प्रदेश की करें तो यहाँ पार्टी ने अरुण सिंह को नया चुनाव प्रभारी बनाया है और यहाँ अरुण सिंह का साथ सिद्धार्थ नाथ सिंह देंगे। आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश में BJP अपना दबदबा कायम रखने के लिए इस बार डीटीपी और जनसेना पार्टी के साथ गठबंधन करके उतरी है और यहाँ लोकसभा चुनाव के साथ ही विधानसभा चुनाव भी होंगे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने यहाँ एक जनसभा का भी आयोजन किया था और इसमें उन्होंने वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की मौजूदा सरकार पर हमला किया था। तो अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे N27 News।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।